और कोई इस दौरान को कोई ऐसी इंजरी नहीं हुई, कोई फॉल नहीं हुआ, कोई एक्सीडेंट नहीं हुआ, सडनली इतना सीवियर पेन होना सिर्फ सिटिंग से it's not possible, है ना, क्योंकि ये हमारे जॉइंट्स हैं, ये मूव करने के लिए बने हैं। सो इंसिडेंट है, एक फ्रेंड है मेरे, उनका नाम नहीं लूँगा मैं प्राइवेसी रीज़न से। सो उनसे बात हुई तो पता लगा कि वो सीवियर नेक पेन से सफ़र कर रहे थे पिछले कुछ महीनों से, काफ़ी दिनों से टच में नहीं थे हम, तो I didn't know it. तो basically he is in some accounting work, accounting job है, और नेक पेन इतना सीवियर था कि उनको एक डेढ़ महीना तो छुट्टी पे रहना पड़ा अपनी जॉब से। और जब वो रिटर्न किए काफ़ी फिजियोथेरेपी वगैरह कराने के बाद, मेडिकेशन रेस्ट के बाद, तब भी वो कहते हैं कि जब एकदम कंफर्ट जोन पे था घर पे तो somewhat five to ten percent relief था, बट जब जॉब पे वापस आ जैसे लीव खत्म हो रही थी तो सडनली मेरा पेन फिर से बढ़ना स्टार्ट हो गया और I could hardly make, है ना, बड़ी मुश्किल से वो अपनी जॉब पे पहुँचे और वहाँ एक एक मिनट बैठना वो एक स्ट्रगल था। सो, उन्होंने अपनी पॉकेट से आठ दस हज़ार की एक स्पेशल चेयर मंगवाई, एर्गोनॉमिक चेयर, जिस पे वो ईजिली बैठ पाएँ। बट टू his surprise वो उस चेयर से भी उनको एक परसेंट भी रिलीफ नहीं मिला। और he he has been to different doctors, physiotherapist, online भी उन्होंने काफ़ी कंसल्टेशन लिए। तो एक्सरे में उनको वही C four C five C five C six के बीच स्पेस कम बताया गया, डीजनरेशन की जॉब को, सिटिंग को रीज़न बताया गया, जिससे वो और फियर में आ गए कि अब मैं जॉब कैसे करूँगा। और जब वो सिस्टम पे इतने कोशिश होकर बैठ रहे थे कि he can't do his job any more, मतलब ये सिचुएशन हो गई थी। तो ऐसे ही वो अपना शेयर कर रहे थे मेरे साथ ग्रीफ, तो मैंने पहले काफ़ी ध्यान से सुना और मनी मैंने मैंने सोचा कि maybe I have a solution for him, पर ये उनके ऊपर है कि वो बिलीव करते हैं कि नहीं। सो, मैंने उनको जस्ट ज़्यादा कुछ नहीं बोला कि मैंने भी ये, ये एक मेथड है जिससे मैं रिकवर हुआ हूँ, इसको tension myositis syndrome या mind body syndrome, mind body approach कहते हैं। सो, मैंने जस्ट उनको John sarno के बारे में, डॉक्टर John sarno के बारे में बताया, डॉक्टर होवर्ड शूनर के बारे में बताया और कुछ वीडियोस के लिंक उनको भेजे और कुछ कुछ मैंने रिव्यूज़ लोगों के उनकी बुक पे जो है sarno की बुक पे वो उनको दिखाए। तो वो उन्होंने बोला चलो let's try this also, he is a logical man और रीजनिंग करते हैं वो, रीजनिंग मीन्स लॉजिक के साथ, ऐसा नहीं कि किसी भी चीज़ को ऐसे ही मान लेना। तो मैंने बोला जब आपने सब कुछ ट्राई कर लिया है, आप इस मेथड को भी ट्राई कर लीजिए। अगर आपका if you think कि आपको इन बल्जिंग डिस्क से जो आपकी एम आर आई, बाद में उन्होंने एम आर आई भी कराई तो उसमें भी कुछ बल्जिंग वगैरह बताई गई थी, तो मुझे लगा कि अगर आपको लगता है कि इस वजह से है तो आपने फिजियोथेरेपी भी कराई और ये बल्जिंग डिस्क जाने कब से होगी आपको, तो आपको दर्द तो अभी कुछ एक दो महीनों से ही हुआ, तो क्या प्रूफ है आपके पास, या आपके आपने रेडियोलॉजिस्ट से पूछ लो आपकी उन्होंने ऐसी एम आर आई और भी देखी है क्या जी की जिनमें सेम एबनॉर्मेलिटी थी बट कोई पेन नहीं थे उन लोगों को। तो मैंने उनको यही बताया कि ऐसी बहुत सारी स्टडीज़ हो चुकी हैं जो ये बताती हैं कि ये सारी नॉर्मल एबनॉर्मेलिटीज़ होती हैं। एम आर आई जो है वो हार्डली कोई नॉर्मल होती है, ninety percent of M R Is में कुछ ना कुछ दिक्कत डॉक्टरों को दिखती है, बट उसमें लोगों को सिम्टम्स नहीं होते हैं सबको। तो बाद में उन्होंने धीरे धीरे अपना फियर कम किया। वो लिटरली बाद में मैंने भी उनको बताया कि I was also in pain for many months, है ना, नेक पेन से रेंज ऑफ मोशन भी कम होता है, जो मेरा भी हुआ था उनको भी दिक्कत थी रेंज ऑफ मोशन में। वो तो इवन कॉलर भी पहनने लगे थे। डॉक्टर ने बोला था कि कॉलर पहनिए नहीं तो और बढ़ जाएगी दिक्कत, and blah and blah. So doctor देखिए, they try hard to find a reason, structural reason ढूंढने का वो कोशिश करते हैं कि कोई चीज़ मिस ना हो जाए। डॉक्टर्स क्या करते हैं, तो एम आर आई में कोई भी एबनॉर्मेलिटी उनको दिखती जो हालांकि नॉर्मल है तो वो उसको एट्रीब्यूट कर देते हैं आपके पेन का रीज़न, जबकि ऐसा होता नहीं है। बहुत कम डॉक्टर जो खुद सफ़र करेंगे। मान लो किसी डॉक्टर को ऐसा पेन होता है बैक या नेक, और वो जब सारे मेथड एग्जॉस्ट करने के बाद ये समझें कि नहीं ये स्टफ ही वर्क करता है, तब तक कोई ऐसा डॉक्टर नहीं है जो आपको बताएगा कि नहीं एम आर आई आपकी नॉर्मल है, तो सबको होता है, आप आपको टी एम एस है, आप जाइए एंजॉय करिए लाइफ, आपको कोई भी ट्रीटमेंट लेने की ज़रूरत नहीं है, you can enjoy your life. तो ऐसे doctor I don't think they exist. वो एक ट्रेंड है, रोबोट्स की तरह प्रोग्राम्ड है कि आपको ये चेकलिस्ट देखनी है, एक फ्लो चार्ट बना है, अगर ये है तो ये मेडिकेशन तो ये मेडिकेशन दीजिए, और अगर ये आया है एक्सरे में तो आपको ये ट्रीटमेंट मेथड लेना, अगर ये आया है तो that means diagnose कर देना आपको, you have spondylosis, you have herniation, है ना, और ये आपकी दर्द का वजह है। सो, उसको साइड में रखते हैं। सो लॉन्ग स्टोरी शॉर्ट, अब वो बिना किसी फिजियोथेरेपी के, बिना किसी चेयर के, है ना, अब वो चेयर साइड में रखी होती है, एक वो नॉर्मल आठ सौ हज़ार रुपये वाली चेयर पे बैठते हैं, और अब वो काफ़ी इंप्रूव कर रहे हैं, seventy to eighty percent he has recovered from his pain, कोई मेडिकेशन नहीं है। और मैंने उनको वही समझाया कि आप पाँच छः साल से इस जॉब में हो, इतने साल आपको कोई दिक्कत नहीं हुई, अब आपको सडनली एक मंथ में आप जॉब नहीं कर पा रहे हो, तो थोड़ा सा उन्होंने भी सोचा और सच में उनको लगा। तो फिर मैंने उनको बोला कि जब हमारी बात हो रही है तो मैंने उनको यही बोला कि you have to look into your personal life, emotional health, या आपकी इमोशनली, फाइनेंशियली या पर्सनल लाइफ में कुछ ऐसा तो नहीं चल रहा है, क्योंकि टी एम एस का फाउंडेशन ये होता है कि इमोशनल डिस्टर्बेंस कोई या कोई पर्सनैलिटी ट्रेट आपका, परफेक्शनिस्ट, बुद्धिस्ट, इंट्रोवर्ट होना और पीपल प्लीज़र होना, बट ये सब अल्टीमेटली इमोशन से रिलेटेड है ये सारा कोपिंग मैकेनिज्म। तो हम ये कह सकते हैं इमोशंस ही प्राइमरी रोल प्ले करते हैं आपके क्रॉनिक पेन में। तो हर उस आदमी की तरह उन्होंने ये बोला कि नहीं मैं तो कोई स्ट्रेस नहीं है, मैं तो कोई टेंशन नहीं लेता। ऑफकोर्स हम बाहर ऐसे बोल देते हैं, but we are human, life जब चैलेंजेस थ्रो करती है तो हम सेम वे में रिस्पॉन्ड करते हैं। कोई ज़्यादा स्ट्रेस लेता है, कोई कम लेता है, या किसी में इमोशंस को हैंडल करने की कैपेबिलिटी ज़्यादा होती है, उनका रिजर्वायर बड़ा होता है इमोशंस को रोक के रखने का, किसी में कम होता है, बट <clears throat> overflow तो कभी ना कभी होता ही है। तो जब काफ़ी देर बात हुई तो कुछ उन्होंने डिस्कस की बातें कि really something was going on in his family life. तो उन्होंने रिलेट किया कि हाँ वही वो टाइम था जब उनका पेन स्टार्ट हुआ था और बाद में पीक पे गया, और कोई इस दौरान उनको कोई ऐसी इंजरी नहीं हुई, कोई फॉल नहीं हुआ, कोई एक्सीडेंट नहीं हुआ। सडनली इतना सीवियर पेन होना सिर्फ सिटिंग से it's not possible, है ना, क्योंकि ये हमारे जॉइंट्स हैं, ये मूव करने के लिए बने हैं। तो डॉक्टर आपको बोल देते हैं कि आपको बेंड नहीं करना, झुकाना नहीं है, ये हर डायरेक्शन में मूव करने के लिए बने हैं। तो ऐसा नहीं कि आपकी सिटिंग से आपको ये दिक्कत हो जाएगी बैक की या नेक की। These are all lies जो हमने सोसाइटी ने कंडीशनिंग की है आपके ब्रेन में ये बोल बोल के। और जब लोग सफ़र करते हैं इन सब दिक्कतों से तो पोस्चर को ब्लेम किया जाता है मैक्सिमम केसेस में, या वेट लिफ्टिंग को ब्लेम किया जाता है, और फिर लोग डरते हैं उन सब चीज़ों को दोबारा करने से। फिर प्रेडिक्टिव कोडिंग यही होती है कि ब्रेन आपका लर्न कर लेता है कि अब डॉक्टर ने बोला मेरे को इस इस दिक्कत से परेशानी बढ़ सकती, तो आप जस्ट सोचो उस चीज़ को करने के बारे में और आपका दर्द बढ़ जाएगा। और ये प्रूफ है कि माइंड ही पेन को क्रिएट करता है। Thanks to doctor Howard Schubiner, Alan Gordon जो पेन के फील्ड में है ना, ये पेन साइंस की फील्ड में काफ़ी कंट्रीब्यूट कर रहे हैं, जिन्होंने स्टडी भी की है काफ़ी बोल्डर बैक पेन स्टडी, इसमें उन्होंने सैकड़ों लोगों को एग्जामिन किया जो क्रॉनिक पेन से सफ़र कर रहे थे, और मतलब एस्टोनिशिंगली और सरप्राइजिंगली अस्सी परसेंट से ज़्यादा लोग जो थे वो उनका जो सालों का क्रॉनिक पेन था वो कोई स्ट्रक्चरल दिक्कत से था ही नहीं, वो इमोशनल दिक्कत से था। और फंक्शनल एम आर आई स्टडीज़ भी दिखाती हैं कि इमोशंस और फिजिकल इंजरी कोई भी हो, सेम ब्रेन का पार्ट एक्टिवेट करती है। वो जो ब्रेन का पार्ट पेन की सेंसेशन को एक्सपीरियंस करता है या क्रिएट करता है उस एक्सपीरियंस को, वो एक्टिवेट होता है, चाहे आपको फिजिकल इंजरी हुई हो या emotional, they both creates the same results, that is pain. और फिजिकल पेन तो हील हो जाती है with in weeks, body heal कर लेती है उसको, चाहे कैसा भी आपका पेन हो, कैसा भी आपका इंजरी हो, बट इमोशनल पेन जो है वो क्रॉनिक हो जाता है आपका ड्यू टू न्यूरोप्लास्टिसिटी। ब्रेन और न्यूरल सर्किट्स को लर्न कर लेता है और फिर डिफरेंट कंडीशंस में उनको ट्रिगर कर देता है due to your thinking, due to your stress response, due to your fear and predictive coding. Predictive coding means जो आपने बिलीव कर लिया कि सर्टेन एक्टिविटी से आपका दर्द सीवियर होगा, बढ़ेगा, वो एक्टिविटी आप कर लोगे तो ब्रेन रीज़न ढूंढेगा आपके पेन को बढ़ा। अब आपने मान लो झुक के कोई काम कर लिया, आपने दस मिनट लैपटॉप पर बैठ के काम कर लिया है, तो अब आपका पेन राइज करेगा। फिर आपका ब्रेन आपको एविडेंस देगा कि आपने ये काम किया है झुक के या वो काम किया है इसकी डॉक्टर ने आपको वार्न किया था, अब आपका पेन जो है इंक्रीज़ होगा क्योंकि आप वो बिलीव कर रहे हो, जबकि वो फॉल्स इनपुट है, एक फॉल्स अलार्म है। सो टी एम एस से रिलेटेड जितना नॉलेज और फैक्ट्स आपके पास हैं उनको आपके ब्रेन को आपको टीच करना है, इसको कन्विंस करना कि physical activity is not dangerous, your body is not weak, your spine is not so weak, it is made to function, it is make it is made to bear loads, it is made to bend. So ये सब मैसेज आप अपने ब्रेन को देंगे, इसको फैक्ट्स के साथ आर्गूमेंट करेंगे, इसको कन्विंस करेंगे कि you are safe, the brain is the primary reason of your pain and emotions are triggering your pain. जब आप ये कन्विंस करा देंगे अपने ब्रेन को, चाहे आपके कैसे भी सिम्टम हो, वो कुछ दिनों में ही मेल्ट अवे होना शुरू हो जाएंगे। बट पेशेंस आपको रखना है, डेस्परेशन और फ्रस्ट्रेशन को बिल्कुल जगह नहीं देनी है और फियर को कम करना है by accurate knowledge and providing the facts, the evidences, by listening to the success stories, interviews, by reading as much as about the T M S and Doctor Sarno's insights. So I will see you in the next video. Till the next video, take care and bye bye.